Hello everyone, welcome to MM Academy. मैं हूं shashank lakhera और हमारा General Awareness का कोर्स है 12000+ MCQs का। इस पे हम सेट 5 देखने वाले हैं और ये हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको देखने को मिलेगा। तो Indus Valley Civilisation जो है हमारा चैप्टर चल रहा है और ये चैप्टर 2 है। इसके पहले जो हिस्टोरिक सोर्सेज हैं उसको जो है हमने कवर किया हुआ था। तो हम जो है अपना वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप इस कोर्स को अवेल करना चाहते हो या, अ, UPSC की प्रिपरेशन करना चाहते हो, इसके अलावा आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप MM Academy ऐप को डाउनलोड करो। आपको क्या करना है, MM Academy ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो Demo लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। और अभी दशहरा का ऑफर चल रहा है तो 30% तक का जो ऑफर है वो आप यहाँ पे अवेल कर सकते हो। और MM Academy ऐप को जल्द से जल्द डाउनलोड करो जिससे जो है आप इस कोर्स को अवेल कर पाओ और 30% तक का जो डिस्काउंट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो अगर आपके मन में कोई भी डाउट आता है और कोई भी डाउट है इस 12000 MCQs के कोर्स को लेके, इसके अलावा और भी जो कोर्सेज हैं उनको लेके, तो आप बिल्कुल जो है मुझसे यहाँ पे पूछ सकते हो। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, the people of Indus Valley believed in. तो जो इंडस वैली के पीपल्स रहे हैं वो किस में बिलीव करते थे? ऑप्शन ए है spirit and Brahma, option 2 है रिचुअल, थर्ड है सेक्रीफिशियल सिस्टम और फोर्थ है मदर गॉडेस। तो सिंधु घाटी के लोग किसमें विश्वास करते थे? आत्मा ब्रह्मा में, धार्मिक संस्कार में, बलि प्रणाली में या देवी माँ में? तो अगर अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हैं उससे जो है आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा कि इंडस वैली के जो पीपल्स रहे हैं इन सब चीज़ों पे यहाँ पे बिलीव तो नहीं रखते थे, रिचुअल्स में भी नहीं थे, सेक्रीफिशियल सिस्टम भी नहीं था, लेकिन यहाँ पे मदर गॉडेस को जो है यहाँ पे बिलीव किया जाता था। मतलब इंडस वैली के जो पीपल्स हैं वो बिलीव जो है करते थे मदर गॉडेस में। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। और इंडस वैली में जो है आपको रिलीजन एक पॉलीथेटिस्टिक जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी सील्स भी जो है आपको देखने को मिलेंगी जहाँ पे एविडेंस देती हैं और मतलब जो एविडेंस है वो यहाँ पे सपोर्ट करते हैं कि इंडस वैली जो गॉड्स हैं उन पे। और जो पीपल्स रहे इंडस वैली के वो यहाँ पे मदर गॉडेस पे जो है बिलीव करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है द हड़प्पन पीपल वर्शिप। तो हड़प्पन पीपल्स जो है किन चीजों की जो है यहाँ पे वर्शिप जो है करते थे? तो ये जो है यहाँ पे क्वेश्चन है। तो फर्स्ट है पीपल ट्री, दूसरा है हम्प्ड बुल, थर्ड है प्रोटोटाइप ऑफ शिवा और फोर्थ है अदर गॉडेस। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो हड़प्पा के लोग पूजा करते थे पीपल के पेड़ की, कुबर, अ, कबड़ वाला बैल, और थर्ड है शिव का प्रोटोटाइप और फोर अन्य देवी। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमको जो है ए बी सी डी ये चार ऑप्शन है हमारे पास, इनमें से हमको बताना है। तो देखो हड़प्पन पीपल जो है ना इन सबको यहाँ पे वर्शिप्स करते थे, ठीक है। तो सभी जो है यहाँ पे सही होगा, तो ऑप्शन होगा D is the correct answer. तो यहाँ पे बहुत सारी सील्स जो है आपको देखने को मिलेंगी जो एविडेंस जो है Indus Valley Civilisation के जो गॉड्स हैं उनको यहाँ पे सपोर्ट करती हैं।
यहाँ पे कुछ सील्स ऐसी हैं जो यहाँ पे एनिमल्स को दर्शाती हैं, ठीक है, जहाँ पे दो गॉड्स भी हमको देखने को मिलते हैं, मेनली शिवा और रुद्र जो है ये हमको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा और भी जो सील है उसमें यहाँ पे हमको जो है ट्री भी देखने को मिलता है। तो Indus Valley Civilisation के लोग यहाँ पे ट्री की भी पूजा करते थे, हम्प्ड बुल की भी पूजा करते थे, प्रोटोटाइप ऑफ शिवा की भी पूजा करते थे और जो अदर गॉडेस हैं उनकी भी यहाँ पे जो है पूजा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most important reason to keep Indus Valley Civilization before Aryan civilization. Sindhu घाटी सभ्यता को आर्य सभ्यता से पहले रखने का सबसे महत्वपूर्ण कारण है। Option A script, option B town planning, फिर कॉपर और फिर पोटरीज। तो लिपि, नगर नियोजन, तांबा, मिट्टी के बर्तन। तो देखो मेनली अगर आप देखोगे ना तो सबसे इंपॉर्टेंट रीजन जो है Indus Valley Civilisation का आर्यन सिविलाइजेशन से पहले रखने का वो है पॉटरी, जिसे हम कहते हैं मिट्टी के बर्तन। तो मिट्टी के बर्तन जो है आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है Indus Valley Civilisation में देखने को मिलेगी। और कौन सा कलर मेनली यूज किया जाता था, तो रेड कलर जो है यहाँ पे मेनली यूज किया जाता था पॉटरीज में। इसके अलावा जो प्लेन पॉटरीज हैं वो भी हमको जो है यहाँ पे देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं तो recently from excavation of Harappan site Sanauli what was found. तो हाल ही में हड़प्पा स्थल सनौली की खुदाई से क्या मिला है? तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑप्शन है ह्यूमन बरियल्स, फिर बी है एनिमल्स बरियल्स, सी है रेसिडेंशियल बिल्डिंग और डी है प्रोटेक्टिंग वॉल्स। तो मानव अंत्येष्टि, जानवरों का कब्रगाह, आवासीय भवन और दीवार की रक्षा करना। तो सिनौली जो एक्सकेवेशन साइट है ये आर्कोलॉजिकल साइट है और आपको सिनौली में देखने को मिलेगी वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में। ये दिल्ली से करीब 68 किलोमीटर की दूरी पे है, ठीक है। और ये किस स्टेट में है, तो उत्तर प्रदेश में है। तो सनौली जो साइट है वो हमको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलती है। और ये गंगा यमुना का जो द्वाब है ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, दो मिनट। तो यहाँ पे जो गंगा यमुना का द्वाब है ना उस पे ये है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको ध्यान रखना है। सनौली कहाँ है, तो जो गंगा यमुना का जो द्वाब है वहां पे हमको ये देखने को मिलती है, ठीक है। और इसमें क्या-क्या डिस्कवर किया गया, तो हॉर्स ऑन चैरियोट्स जो है रथ यहाँ पे मिले हैं, ह्यूमन बरियल्स मिले हैं, फोर लेग्ड वुडन कॉफिन्स मिले हैं, पोटरी मिली है, और कॉपर एंटीना, स्वाड और वॉर शील्ड। तो सही आंसर क्या होगा, ह्यूमन बरियल्स। तो ह्यूमन बरियल्स जो है यहाँ पे हमको देखने को मिले हैं। एनिमल्स बरियल्स आपको यहाँ दिख रहे हैं, नहीं यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं मिला। रेसिडेंशियल बिल्डिंग नहीं मिली, प्रोटेक्टिंग वॉल भी हमको नहीं मिली है। तो बेसिकली एक्सकेवेशन जो हुआ है ये सनौली में, ये इसमें जो है हमको ह्यूमन बरियल्स देखने को मिले हैं। और सनौली जो है कहाँ आपको देखने को मिलेगा, तो सनौली मेनली जो है उत्तर प्रदेश में एक साइट है जो ये करीब 68 किलोमीटर दूर है किससे, दिल्ली से। नेक्स्ट अगर हम बात करें, the first archaeologist who excavated Harappa but could not recognise its significance was. तो पहला पुरातत्वविद जिसने हड़प्पा की खुदाई की थी लेकिन इसके महत्व को नहीं पहचान सका, वह कौन है? तो ऑप्शन ए है ए क्विनिंगहैम, बी है सर जॉन मार्शल, सी है मॉर्टिमर व्हीलर और जॉर्ज एफ डिल्स। तो पहला पुरातत्व जिसने, पुरातत्व जिसने हड़प्पा की खुदाई की थी लेकिन इसके महत्व को नहीं पहचान सका वो थे एक कनिंघम। ठीक है, तो हड़प्पा साइट जो है फर्स्ट ब्रीफली एक्सकेवेटेड की थी सर अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है, ये करीब 1872, 1873 में किया था और, अ, टू डिकेड जब यहाँ पे ब्रिक रॉबर्स जो कैरिड ऑफ हुआ था। ठीक है, और इन्होंने जो है इंदस की सील यहाँ पे इनको मिली थी अननोन ओरिजिन से। ठीक है, तो इंदस की जो सील है वो इनको यहाँ पे मिली थी। और फिर उसके बाद जो एक्सकेवेशन हुआ वो हड़प्पा का स्टार्ट हुआ था, राय बहादुर दयाराम साहनी ने किया था 1920 में। तो बेसिकली 1920 में जो है यहाँ पे हड़प्पा की जो है खोज की गई थी। पहली साइट थी हड़प्पा जो हमको आज पंजाब पाकिस्तान में देखने को मिलती है। ठीक है, तो पाकिस्तान में ये हमको देखने को मिलती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, which among the following archaeologist was the first to identify similarities between a pre Harappan culture and mature Harappan culture. निम्नलिखित में से किस पुरातत्व ने सबसे पहले पूर्व हड़प्पा संस्कृति और परिपक्व हड़प्पा संस्कृति के बीच समानता की पहचान की थी? तो मतलब प्री हड़प्पन कल्चर और मैच्योर हड़प्पन कल्चर के बीच में जो सिमिलरिटीज हैं उनको समझने वाला पहला आर्कोलॉजिस्ट जो है यहाँ पे कौन था, वो हमको बताना है। तो ऑप्शन ए है अमलानंद घोष, फिर है राखल दास बनर्जी, फिर है दयाराम साहनी और फिर है सर जॉन मार्शल। तो इसका सही आंसर होगा अमलानंद घोष। तो अमलानंद घोष जो है पहले ऐसे आर्कोलॉजिस्ट थे जिन्होंने जो सिमिलरिटीज हैं उनको यहाँ पे आइडेंटिफाई किया, जो प्री हड़प्पन कल्चर है इसके अलावा जो मैच्योर हड़प्पन कल्चर है उनको लेके। ठीक है, तो ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और अमलानंद घोष ने किस, अ, साइट की यहाँ पे खोज की थी? तो कालीबंगन की की थी। ठीक है, कालीबंगा जो है इसकी कब इन्होंने खोज की थी? तो इन्होंने 1951 में यहाँ पे की हुई है। और अगर मैं बात करूं कालीबंगा की, तो कालीबंगा जो है किस नदी के किनारे है? तो घग्गर नदी के किनारे है। ठीक है, ये कहाँ मिलेगा आपको? तो ये राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा। और बैंगल्स भी जो है यहाँ पे कालीबंगा से ही मिले हुए हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, the beginning of idol worship is to be considered in, तो मूर्ति पूजा की शुरुआत को माना जाता है। ऑप्शन ए है प्री आर्यन, बी है वैदिक पीरियड, सी है मौर्यन पीरियड या डी कुषाण पीरियड। तो आइडल वर्शिप अगर आप देखोगे तो इसको जो है प्री आर्यन जो है यहाँ पे कंसीडर किया जाता है। क्यों? क्योंकि ऋग्वैदिक के हिसाब से आर्यन जो है यहाँ पे आइडल्स की वर्शिप नहीं किया करते थे, ये ध्यान रखना। ये स्टेटमेंट पूछा जा सकता है, क्या आर्यन वर्शिप्स करते थे आइडल की? तो जी नहीं, बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं करते थे। तो आर्यन जो है यहाँ पे नेचर गॉड्स जो है उनकी यहाँ पे वर्शिप किया करते थे। तो आर्य जो प्रकृति देवताओं हैं उनकी जो है पूजा की, और ऋग्वेद में आर्य मूर्तियों की पूजा जो है नहीं करते थे। तो इसलिए जो है इसको क्या माना जाता है कि हाँ ये जो है प्री आर्यन है। तो आइडल वर्शिप की जो बिगिनिंग हुई है, मतलब मूर्ति पूजा की जो शुरुआत हुई है, वो हम प्री आर्यन जो है यहाँ पे कंसीडर करते हैं। नेक्स्ट है, which side of Indus valley is in Pakistan. तो इनमें से कौन सी साइट जो है सिंधु घाटी सभ्यता है वो हमको पाकिस्तान में देखने को मिलती है। हमारा पड़ोसी देश है पाकिस्तान, और ऑप्शन ए है कालीबंगा, हड़प्पा, लोथल और आलमगीरपुर। तो इसमें अगर आप देखोगे तो इन ऑप्शन में से तो सिर्फ हड़प्पा है जो आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेगा, रावी नदी के किनारे, ठीक है। हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे है और पंजाब प्रोविंस में आपको देखने को ये मिलेगा और ये प्रेजेंटली पाकिस्तान में है। 1921 में दयाराम साहनी, इन्होंने जो है यहाँ पे एक्सकेवेशन किया था और ये जो चीज़ है वो आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। लेकिन अगर मैं बात करूँ कालीबंगा की तो, तो कालीबंगा कहाँ है? तो कालीबंगा राजस्थान में है, अभी मैंने आपको बताया घग्गर नदी के किनारे है। फिर हड़प्पा रावी नदी के किनारे है। लोथल की अगर हम बात करें तो लोथल जो है एक डॉकयार्ड है और भोगवा नदी के किनारे है। कहाँ है? गुजरात में, अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। फिर आलमगीरपुर की अगर हम बात करें तो, तो आलमगीरपुर जो है ये बेसिकली आपको जो है यहाँ पे, अ, जो पाकिस्तान है वहां पे ये आपको देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो ये इंडिया में है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हड़प्पा। लेकिन अगर यहाँ पे आप मान के चलो आलमगीरपुर जैसे यूपी में है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में है, और यहाँ पे अगर आप मान के चलो कि आपको ऑप्शन में अगर मोहनजोदाड़ो भी दे देता तो, तो ऑप्शन हो जाता हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो दोनों सही हो जाते, ठीक है। पाकिस्तान में दो साइट हैं, ठीक है, एक मोहनजोदाड़ो और एक हड़प्पा, इसके अलावा और भी हैं, लेकिन मेनली जो है हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो जो है यहाँ पे कंसीडर किया जाता है। और कालीबंगा जो है राजस्थान में है, हड़प्पा पाकिस्तान में है, लोथल गुजरात में है और आलमगीरपुर यूपी में है। तो 1400 Indus Valley Civilisation में डिस्कवर्ड की गई है, इनमें से करीब 925 साइट जो है भारत में है और 475 साइट जो है हमको पाकिस्तान में देखने को मिलती है। नेक्स्ट है which of one of the following is not an Harappan site. तो निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? तो ऑप्शन है चन्हुदारो, कोट दीजी, अ, अ, सोगौरा और देसालपुर। तो बेसिकली अगर आप इसको देखोगे तो ये IAS का क्वेश्चन है, UPSC में ये पूछा गया है, ठीक है। तो सोहगोरा जो है ये इसका सही आंसर है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कोट दीदी जो है पाकिस्तान में एक साइट है, अ, सोहगोरा जो है कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है, और जो, अ, चन्हुदारो है ये आपको पता है इंदस नदी के किनारे है, ठीक है। और ये भी कहाँ है? तो ये भी जो है पाकिस्तान में है। तो पाकिस्तान में मेनली जो है तीन साइड है, एक है मोहनजोदाड़ो, एक है हड़प्पा और एक है कौन सी, Chanhudaro. So basically remember this. Desalpur कहाँ है? कच्छ डिस्ट्रिक्ट में है। ये भी इंडस वैली साइड है, ये भी इंडस वैली साइड है, ये भी इंडस वैली साइड है, लेकिन सोहगोरा जो है ये यहाँ पे इंडस वैली साइड नहीं है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है Dadheri is a late Harappan site of. तो दादेरी जो है ये किसका हड़प्पा स्थल है? तो बेसिकली जम्मू में, पंजाब में, हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में, किस राज्य में हमको ये देखने को मिलता है? तो करंट एक्सकेवेशन में अगर आप देखो तो धादेरी जो है ये हमको गोविंदगढ़ से 5 किलोमीटर दूर देखने को मिलता है, लुधियाना डिस्ट्रिक्ट में है, पंजाब में। तो किस जिले में ये आएगा? पंजाब जिले में ये आएगा। तो ये जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
Next, Rangpur where the contemporary of Harappan civilization found is in. तो रंगपुर जो है, जिसे आप रोपड़ भी कहते हैं, इसका जो हड़प्पन सिविलाइजेशन का ये कंटेम्प्ररी है, ये कहाँ से पाया गया है? तो ऑप्शन ए है पंजाब, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश, सौराष्ट्र और राजस्थान। तो रंगपुर जो है एंशिएंट आर्कियोलॉजिकल साइट है जो वनाला सौराष्ट्र में हमको देखने को मिलती है, गुजरात में, ठीक है। और बेसिकली ये, अ, जो है गल्फ ऑफ खंबात और गल्फ ऑफ कच्छ में जो है हमको देखने को मिलती है। तो बेसिकली ये जो, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन की कंटेम्प्ररी है रंगपुर, ये हमको कहाँ देखने को मिलती है? तो बेसिकली ये जो है हमको देखने को मिलेगी कहाँ पे? सौराष्ट्र में। तो सौराष्ट्र में जो है ये हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है आपको ध्यान रखना है। रंगपुर कहाँ है? तो रंगपुर बेसिकली जो है यहाँ पे कंटेम्प्ररी है हड़प्पन सिविलाइजेशन की, और ये हमको देखने को मिलती है कहाँ पे? तो ये जो है हमको देखने को मिलती है, अ, सौराष्ट्र में। और रोपड़ जो है, रोपड़ कहाँ है? तो रोपड़ जो है यहाँ पे पंजाब में है। So basically remember this. Next अगर हम बात करें तो प्लग फील्ड फाउंड फ्रॉम, तो जोता हुआ खेत जो है ये हमको कहाँ मिला हुआ है, तो कहाँ से पाया गया है? तो एक प-, को पहले भी क्वेश्चन जो है मैंने इस चीज को डिस्कस किया हुआ है। तो प्लग फील्ड जो है वो हमको काली बंगन से मिली हुई है। तो काली बंगन कहाँ है? तो भैया काली बंगन है राजस्थान में। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि काली बंगन जो है, अ, बेंगल्स ऑफ ब्लैक, अ, कलर जो है इस नाम से भी इसको जाना जाता है, और ये, अ, राजस्थान में है, ठीक है, हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में, और घग्गर नदी के किनारे है। तो घग्गर नदी के किनारे है। इसके अलावा अगर हम ढोलावीरा की बात करें तो, तो ढोलावीरा जो है ये आपको लूनी नदी के किनारे देखने को मिलेगा और गुजरात में है ये, कच्छ में। इसके अलावा लोथल गुजरात में है, ठीक है। लोथल किस नदी के किनारे है? तो भोगवा नदी के किनारे है, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें बनावली की तो, तो बनावली कहाँ है? बनावली भी घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है। तो बनावली जो है ये किस नदी के किनारे है? तो ये भी जो है यहाँ पे घग्गर नदी के किनारे है, जो हरियाणा में है। So basically remember this. Next अगर हम बात करें an inscription comprising 10 large size sign of the Harappan script, एक शिलालेख जिसमें हड़प्पा लिपि के 10 बड़े आकार के चिन्ह हैं, ये हमको कहाँ से मिला है, मतलब कहाँ से जो है इसको फाउंड किया गया? तो बेसिकली ये जो है हमको देखने को मिलेगा, अ, बनावली में, ठीक है। तो बनावली में जो है आपको एक शिलालेख मिलेगा जिसमें हड़प्पा लिपि के 10 बड़े आकार के चिन्ह हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमको मिलेगा बनावली में। और बनावली कहाँ है? बनावली जो है यहाँ पे घग्गर नदी के किनारे है और ये जो है हमको हरियाणा में देखने को मिलेगा। और बेसिकली, अ, आर एस बिष्ट जो है उन्होंने इसकी जो है यहाँ पे खोज की हुई है 1975 में। So basically remember this. Next अगर हम बात करें cemetery R thirty seven was found from, तो कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन कहाँ से मिला है? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन आया है, तो ये हड़प्पा से जो है यहाँ पे मिला हुआ है। तो टू सेमेंट्रीज जो है यहाँ पे फाउंड की गई है, मतलब दो कब्रिस्तान यहाँ पे पाए गए हैं जो बेसिकली हड़प्पा काल से जो है यहाँ पे संबंध रखते हैं, तो ये हड़प्पा से जो है यहाँ पे पाए गए।
नेक्स्ट है dancing girl statue was found from. तो डांसिंग गर्ल का स्टैचू जो है हमको देखने को मिला है, तो ये कहाँ से मिला है? तो ये मिला है कालीबंगन से। डांसिंग गर्ल, नाचती हुई लड़की की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? ये कालीबंगन से हुई है। लेकिन अगर मैं बात करूँ आपसे कि लेकिन अगर मैं बात करूँ कि डांसिंग गर्ल बोन ब्रोंज की, तो डांसिंग गर्ल का स्टैचू मिला है सिंपल, कहाँ से मिला है? कालीबंगन से। वहीं अगर मैं बोलूं कि डांसिंग गर्ल का स्टैचू मिला है ब्रॉन्ज का, तो डांसिंग गर्ल नाचती हुई लड़की का स्टैचू मिला है ब्रॉन्ज का, तो ये कहाँ से मिला है? तो ये मिला है मोहनजोदाड़ो से। ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूँ कि डांसिंग गर्ल जो है, डांसिंग मेल का जो है यहाँ पे हमको स्टैचू मिला है, तो ये कहाँ से मिला है? तो ये मिला है हड़प्पा से। ठीक है, तो बेसिकली ये भी जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये जो चीज़ है ये हमको कहाँ से मिली है, तो ये हड़प्पा से मिली है। और डांसिंग गर्ल ब्रॉन्ज का स्टैचू मिला है कहाँ से? मोहनजोदाड़ो से। नेक्स्ट है Ropar was located on the bank of which river. तो रोपड़ जो है ये किस नदी के किनारे है? तो बेसिकली ये जो है एक बेसिकली ये जो है घग्गर नदी के किनारे है। तो रोपड़ जो है यहाँ पे घग्गर नदी के किनारे है, ठीक है। और ये घग्गर और हाकरा नदी के जो बेड्स हैं वहां पे ये आपको देखने को मिलेगा, घग्गर नदी के किनारे है। तो वाई डी शर्मा जो है 1953 में उन्होंने इसकी खोज की थी और ये मैच्योर और लेट हड़प्पन साइट है। तो ये भी जो है क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि रोपड़ जो है किस तरीके की साइट है। तो रोपड़ जो है बेसिकली ये जो है मैच्योर और लेट हड़प्पन साइट है। सो बेसिकली रिमेंबर दिस। तो ये था सेट फाइव जिसमें जो है हमने और भी क्वेश्चंस यहाँ पे देखे हैं। तो अब जो है मैं इसका रिवीजन वीडियो भी लेके आऊंगा, लेकिन अभी जो है हम दूसरा जो चैप्टर है वैदिक और जो जन महाजनपद है उन पे जो है हम यहाँ पे फोकस करेंगे और बीच बीच में जो है मैं रिवीजन वीडियो भी यहाँ पे लेके आता रहूंगा। तो thanks for listening and God bless you, और मिलते हैं दूसरे वीडियोस में।